किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस समय पर लगभग सभी किसानों ने lahsun ki buvai कर दी है और अधिकतर किसानों का लहसुन उग चुका है। किसान भाइयों, अगर आप लहसुन का अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि लहसुन का पौधा शुरू से लेकर अंत तक स्वस्थ और हरा भरा बना रहे। लेकिन इस समय पर कुछ क्षेत्रों के lahsun me pilapan की समस्या देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में हम आगे डिटेल से चर्चा करेंगे कि लहसुन की फसल में पीलापन के क्या कारण हो सकते हैं और पीलापन को दूर करने के लिए हमें कौन-कौन से उपाय अपनाना चाहिए। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। किसान भाइयों, अब अगर लहसुन की फसल में पीलापन आने के कारणों के बारे में बात करें तो पीलापन आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि मौसम का अचानक से खराब हो जाना, थ्रिप्स लगना, फंगस लगना, जड़ में कीड़ा लगना, पोषक तत्वों की कमी होना, इसके अलावा भी कई कारण हो सकते हैं। लेकिन इस समय पर जो लहसुन की फसल में पीलापन आ रहा है उसका सबसे प्रमुख कारण है फंगस। इस बार अक्टूबर महीने में काफ़ी ज़्यादा बरसात हुई, जिसकी वजह से खेत काफ़ी ज़्यादा गीले थे और अधिकतर किसानों ने गीले खेतों में ही lahsun ki buvai की है, जिसकी वजह से इस साल लहसुन में फंगस की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है और फंगस की वजह से ही पीलापन सबसे ज़्यादा आ रहा है। तो फंगस को कंट्रोल करने के लिए आप एक एकड़ में 500 सौ एम एल हेक्साकोनाजोल पाँच प्रतिशत एस सी टेक्निकल वाली दवाई का प्रयोग कर सकते हो। इसके अलावा जब आप लहसुन की फसल में पानी लगाते हो उस समय पर भी आप पानी के साथ यूपीएल कंपनी की साप और पीआई कंपनी की कीटाजिन जैसी फंगिसाइड की ड्रेंचिंग भी कर सकते हो। इसके अलावा लहसुन की फसल में पीलापन आने का कारण थ्रिप्स भी हो सकते हैं, लेकिन नवंबर महीने में थ्रिप्स का कोई भी अटैक नहीं होता है, क्योंकि थ्रिप्स का अटैक तभी होता है जब तापमान बहुत ज़्यादा कम होता है। तो जब दिसंबर के अंत में या फिर जनवरी में लहसुन की फसल में पीलापन आता है तो उसका कारण ज़रूर थ्रिप्स हो सकते हैं, लेकिन अगर नवंबर या फिर 15 दिसंबर से पहले लहसुन में पीलापन आ रहा है तो उसका थ्रिप्स कारण नहीं है। और किसान भाइयों, जब आप लहसुन की फसल में पानी लगाते हो उस समय पर एक एकड़ में 40 से 45 किलोग्राम यूरिया खाद का प्रयोग जरूर करें, क्योंकि अगर आप नाइट्रोजन नहीं डालोगे तो उससे पौधे में हल्का सा पीलापन आ सकता है। हालांकि यह पीलापन ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन उससे पत्तियां थोड़ी पीली नज़र आने लगेगी और पौधे की ग्रोथ में कमी देखने को मिल सकती है। इसलिए आप लहसुन में पानी लगाते समय पर यूरिया खाद भी ज़रूर डालें।
इसके अलावा आपके लहसुन के जिन पौधों में पीलापन सबसे ज़्यादा आ रहा है, उन पौधों को आप उखाड़ कर देखिए, उन पौधों में जड़ से संबंधित कोई समस्या तो नहीं आ रही है। क्योंकि इस साल लहसुन की जड़ में कीड़े लग रहे हैं तो उन कीड़ों की वजह से भी पौधे की ग्रोथ रुक रही है और पौधे सूखने लग गए हैं। तो अगर आपके लहसुन की जड़ों में कीड़े लग रहे हैं तो उन कीड़ों को कंट्रोल करने के लिए आप लहसुन में पानी लगाते समय पर क्लोरपायरीफॉस पचास प्रतिशत कीटनाशक की ड्रेंचिंग करें, जिससे लहसुन की जड़ों में लगने वाले सभी कीड़े खत्म हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने लहसुन की फसल में पीलापन आने के मुख्य कारण और उनके उपाय के बारे में चर्चा की है। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।